दोस्तों इस कहानी में हमें एक ऐसे 50 साल के आदमी को देखेंगे जिसे 25 साल की हेर डेसर से प्यार हो जाता है जिसको पानी के लिए वो किस हद तक चला जाता है देखेंगे आज की इस कहानी में कहानी की शुरुआत होती है और हमें एक 12 साल के बच्चे को देखते हैं जिसका नाम अंटोनियो होता है जो की फ्रेंच डांस कर रहा होता है अंटोनियो अपनी इस छोटी सी उमर में एक हेर डेसर से प्यार कर बैठता है जिसको देखने के लिए अक्सर वो उसकी दुकान के पास जाया करता था वो लेड़ी अपने एरिया में काफी फेमस हेर डेसर थी जहां पे काफी सारे आदमी बस उसको देख के अपनी आग को सेकने के लिए आया करते थे जिसमें से एक अंटोनियो भी होता है जो कि अक्सर उसकी दुकान पे हेर कट करवाने के लिए जाया करता था और उसके वाटर मैलन को देखा करता था और दिन पर बस उसी लेड़ी के बारे में सोचा करता था एक बार जब वो उस लेडी की शौप पे जाता है तो वो देखता है कि उस लेडी की अचानक दैथ हो गई है जिसके बाद अंटूनियो उसी को ही देख रहा होता है जिसके बाद कहानी कुछ साल बात दिखाई जाती है और हम देखते हैं कि अंटूनियो अब एक 50 साल का आदमी बन चुका है जो कि अभी तक अन्मेरिट है क्योंकि आज तक उसे वो लेडी नहीं मिली थी जिनका नाम मिस मलेना होता है और अंटूनियो आज भी हर रोज बस उसी को ही याद किया करता था जहां अंटूनियो के एरिया में एक नई हेर डेसर की साब खुलती है जहां पे अंटूनियो जाता है और उसे वहां पे एक बहुत ब्यूटिफुल लेडी दिखाए देती है जो कि वहां की हेर डेसर होती है जिसका नाम मिस सोफिया होता है मिस सोफिया को देखके अंटोनियो को उसकी मिस मलीना याद आती है और वो जब जब सोफिया को देखता है उसको मिस मलीना की ही याद आने लगती है जिसके बाद हम देखते हैं कि अंटोनियो अक्सर उस लेडी की शॉप में जाने लगता है जहां पे वो अपना हर रोज हेर केर करवाता है और एक दिन मौका पागे वो उसे प्रपोस कर देता है जहां पे मिस सोफिया पहले उसकी बातों को इगनौर करती है मगर एंटूनियो हार नहीं मानता और मिस सोफिया के पीशे पर जाता है और एक बार जब उसकी शॉप में कोई भी नहीं होता तो वो उसके साथ जाके फिस्कल हो जाता है जिसके बाद इन दोनों का रिलेशनसिफ चालू हो जाता है और जब शॉप में कोई भी नहीं होता तो दोनों लोग उस शॉप के अंदर काफी रोमैंस करते हैं जिसके बाद कुछ टाइम बाद दोनों लोग चर्च में जाके शादी भी कर लेते हैं जहां पे मिस्सोफिया काफी यंग लेडी होती है मगर अंटॉनियो काफी बूरा हो चुका होता है मगर हम देखते हैं कि दोनों के बीच में काफी अच्छा प्यार होता है और दोनों लोग काफी आपस में साथ में टाइम भी स्पेंड करते हैं मगर मिसोफिया अंटोनियो से साधी करने के बाद भी अपना प्रोफेशन नहीं छोड़ती वो अपनी हेर डेसर की शौप को चालू रखती है जहां पे हम देखते हैं कि अंटोनियो भी उसका काफी साथ देता है और जब राद होती है तो ये लोग सटर डाउन करके आपस में काफी रोमैंस करते हैं जिसके बाद हम देखते हैं कि जब अंटोनियो सोफिया को घुमाने के लिए एक गारडन में लेके जाता है तब वहाँ पे एक बुड़ा आदमी आता है जो कि अंटोनियो से कहता है कि तुम जितना ज़्यादा बुड़े होते जाओगे उतना सोफिया के लिए तुमारे लिए प्यार कम होता जाएगा क्योंकि एक समय के बाद सोफिया तुमें छोड़के चली जाएगी जहां पे अंटोनियो उस बुड़े आदमी की बातों का कोई भी जवाब नहीं देता है जिसके बाद हम देखते हैं कि दोनों लोग वापस से अपनी दुकान में आ जाते हैं और उस दिन उस एरिया का मौसम काफी खराब होता है वहाँ पे काफी बारिश हो रही होती है जिसके वज़े से हम देखते हैं कि दोनों लोग फिर से आपस में काफी रुमैंस करने लगते हैं और दोनों लोग उस रात काफी खुश होते हैं मगर तब ही मिच sufya को याद आता है कि वो अपना कीम्ती समान उस गार्डन में छोड़ाई है जहां पि वो अंटोनियो से कहती है कि वो अपना समान लेने के लिए गार्डन में जा रही है कि बाहर काफी बादिश हो रही है और तुम्हें ऐसे मौसम में बाहर नहीं जाना चाहिए मगर मिश सोफिया उसकी बातों को नहीं सुनती है और अपने समान को लेने के लिए गार्डन में चली जाती है और हम देखते हैं कि जब मिश सोफिया गार्डन की तरफ जा रही होती है तो उसका balance बिगर जाता है और वो एक जील में गिर जाती है और suddenly उसकी वहाँ पे death हो जाती है जहाँ पे वं अंटोनियो को देखते हैं जो की सोफिया का इंतजार कर रहा होता है मगर जब सुबह होती है तो उसे पता चलता है कि मिश सोफिया की death हो चुकी है वो सोफिया के जाने के बाद उसकी सौफ को खुदी चलाता है और वो अपनी लाइफ में फिर से खुश हो जाता है जहाँ पे हम आखरी बार अंटोनियो को फिर से फ्रेंच डांस करते हुए देखते हैं तो आई होग आईस आपको इस मूवी का एक्स्प्लेनेशन अच्छा लगा होगा मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए थाइंक यू